तो देखिए, जो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा है या बोल सकते हो Calcutta University सीयू, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो आप अगर wbjee के एस्पिरेंट हो तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि इसका क्राइटेरिया क्या होता है। पहले मैं बता दूं, ये जो पर्टिकुलर कॉलेज है यहाँ पर कुछ वैसा रिजर्वेशन सिस्टम नहीं है जैसा जादवपुर में है। जादवपुर में क्या है, 90% जो सीट है वो डोमिसाइल के लिए रिजर्व किया गया है एंड 10% जो सीट है वो नॉन डोमिसाइल के लिए रिजर्व किया गया है। लेकिन सीयू में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, यहाँ पर इक्वल फाइट होता है। अब एक ही समझिए, jadavpur university में आपका जो डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग होता है वहां पर दोनों तरह के बच्चे एलिजिबल होते हैं, डोमिसाइल भी नॉन डोमिसाइल भी। लेकिन जो सीयू है वहां पर बस आपका डोमिसाइल बच्चे ही एलिजिबल होते हैं। तो यहाँ पर ये डिफरेंस हो जाता है, ठीक है। एंड क्या है वो तो सभी जगह पर है, आपका जो रिजर्वेशन सिस्टम है आपका, जैसे ओबीसी हो गया, एसटी हो गया, एससी हो गया, टीएफडब्ल्यू हो गया, ये बस डोमिसाइल बच्चों के लिए है। मेन डिफरेंस क्या है, जादवपुर में 10% है, 90% है, और यहाँ पर सीयू में कुछ ऐसा नहीं है। जादवपुर में आपका जो डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग है, अब डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग क्या होता है इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बन चुका है, आप लोग चाहो तो देख सकते हो, यूट्यूब पर पिछले साल के वीडियोस मौजूद है, काफी डिटेल में मैंने समझा रखा है डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग होता क्या है। सीयू में जो डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग होता है यहाँ पर बस डोमिसाइल बच्चे ही एलिजिबल होते हैं। अब यहाँ पर क्या बताया गया है देख सकते हो आप, ये जो स्क्रीनशॉट है मैंने wbjee का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है 2023 वाला, वहाँ का लेटेस्ट जो डिटेल्स है वो मैंने स्क्रीनशॉट उठा रखा है। तो candidates must pass 10+2 और equivalent examination from recognised counselling और board in regular class mode with mathematics, mathematics, physics and chemistry as compulsory subjects with at least 60% होना चाहिए, marks in above 3 subjects taken together, ठीक है। यानी कि पीसीएम में आपका जो एग्रीगेट है, नोट एग्रीगेट 60% होना चाहिए, ठीक है जी। Individual passing marks both in theory and practical, ठीक है। आपका अगर थ्योरी प्रैक्टिकल है तो इंडिविजुअल पासिंग मार्क्स होना चाहिए। अब प्रैक्टिकल में वो क्या पासिंग मार्क्स है वो बोर्ड टू बोर्ड डिपेंड करता है। In each of the subject and pass marks in English with a minimum 30% in the said qualifying examination. तो ये जो है ये जूट एंड फाइबर के अलावा जो बाकी सब जो ब्रांचेस है उसका चर्चा हो रहा है, ठीक है। अब सिर्फ जूट एंड फाइबर का तो यहाँ पर क्या डिफरेंस है देखो, आपका फिजिक्स होना चाहिए, मैथमेटिक्स होना चाहिए, ये दोनों होना चाहिए, और केमिस्ट्री होना चाहिए या बायोटेक्नोलॉजी होना चाहिए या बायोलॉजी होना चाहिए, तीनों में से कोई एक होना चाहिए as a compulsory subjects with at least 60%, ठीक है। Uh, in the above 3 subject taken together and with at least 30% marks in English. तो ये डिफरेंस है, आपको क्लियरली नजर आ रहा होगा कि क्या डिफरेंस है एक्चुअली। तो यहाँ पर आपका सब्जेक्ट का डिफरेंस है, आपका पीसीएम होना ही चाहिए। यहाँ पर आपका अलग सपोज फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है एंड केमिस्ट्री अगर नहीं है तो बायोलॉजी भी हो सकता है, बायोटेक्नोलॉजी भी हो सकता है, तो आप बच्चे एलिजिबल हो। कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शनल नहीं होना चाहिए।
कंपलसरी क्या होता है, ऑप्शनल क्या होता है, वो तो आपको पता ही होगा। जब आप क्लास इलेवेंथ में एंट्री करते हो तो आपका कंपलसरी सब्जेक्ट होता है एंड ऑप्शनल होता है, ठीक है। तो कंपलसरी होना चाहिए, ये वर्ड को ध्यान दीजिए, कंपलसरी लिखा है। अब बच्चे पूछते कि मैंने, मैं जब काउंसलिंग अटेंड कर रहा हूँ तो कॉलेज शो नहीं कर रहा है, तो कॉलेज इसलिए शो नहीं करता है क्योंकि आप एलिजिबल हो ही नहीं। मे बी आपका वो सब्जेक्ट ऑप्शनल है तो आप कैसे एलिजिबल हो सकते हो। तो अभी तो लाइक लगता है कि हाँ जी मैं तो एलिजिबल हुई, लेकिन काउंसलिंग जब होता है, जब चॉइसलिंग होता है, वहाँ बच्चे परेशान हो जाते हैं। बाकी आपके मन में कुछ भी प्रश्न है स्टिल आप कमेंट कर सकते हो, अदरवाइज ये व्हाट्सअप है, इंस्टा है, आप इस पर मुझे कनेक्ट कर सकते हो। एंड जो बच्चे पहली बार चैनल पर आए तो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर आपको इसी तरह के कई सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलेंगे रिगार्डिंग WBJEE। पूरे यूट्यूब में मात्र ऐसा एक चैनल है जो कि प्रॉपर कंटेंट आपको रेगुलर बेस पर मिलता रहेगा। हम लोग एक डेडिकेटेड WhatsApp GROUP है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर रेगुलर अपडेट देते रहते हैं बच्चों को रिगार्डिंग WBJEE preparation या WBJEE अपडेट्स को लेकर के। एंड सपोज आप अगर WBJEE exam दे देते हो, उसके बाद का जो प्रोसेस है, आपका जो काउंसलिंग हो गया, चॉइस फिलिंग हो गया, कॉलेज सिलेक्शन हो गया, ब्रांच सिलेक्शन हो गया, इसके रिगार्डिंग भी आपको ये चैनल काफी हेल्प कर रहा होगा। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड आपके जितने भी सर्कल है, TELEGRAM GROUP हो गया, WhatsApp GROUP हो गया, शेयर जरूर करना है। और जिनको पता है नहीं तो हम लोग का WBJEE के लिए एक अलग से मॉक टेस्ट सीरीज है एंड मेंटरशिप सपोर्ट है। तो आप बच्चे अगर ज्वाइन नहीं किए हो बैचेस को, बैच बी वन है, बैच बी टू है, बैच बी थ्री है, तो जल्द ही ज्वाइन कर सकते हो एंड आपका जैसा भी प्रिपरेशन है अभी फिलहाल उसको और इंक्रीज कर सकते हो, ताकि आपका जो भी एक्सपेक्टेड कॉलेज है, जो भी एक्सपेक्टेड आपका ब्रांच है, आप उसको प्राप्त कर सको।